और अब मैं Rajeev Ranjan का रुख कर लेती हूं। राजीव, सीधे तौर पर अब सत्ता पक्ष तो मिमिक्री की इस लड़ाई को अपमान और सम्मान की लड़ाई बना रहा है। सीधे तौर पर वो कह रहे हैं उपराष्ट्रपति की मिमिक्री करना उनका अपमान करना है, और उनका अपमान करना नहीं, जाट और किसानों का भी अपमान करने जैसा है। मैं आप आपसे मूलतः ये सवाल इसलिए पूछ रही हूं क्योंकि आपने किसान आंदोलन बहुत करीब से देखा है, एक एक दिन एक एक घंटा आप किसानों के बीच रहे हैं, पूरा पूरा दिन रहे हैं, उनकी व्यथा आपने सुनी है, उनका दर्द आपने सुना है, उनकी मांगे, तमाम चीजें आपने समझी भी और देश को समझाई भी। तो ऐसे में उस वक्त में और आज में, जब आज मिमिक्री की इस लड़ाई को जाट और किसानों से जोड़ा जा रहा है, तो किस तरह से देख रहे हैं आप?
देखिए पूजा, पिछले कुछ दिनों से या पिछले कुछ वर्षों से राजनीति में मान और अपमान का इतना जिक्र होता है, किसी भी विरोधी पक्ष ने अगर सत्ता पक्ष के किसी व्यक्ति के लिए कोई बात ऐसी कही जो नहीं कहनी चाहिए थी, तो उसको राष्ट्र के सम्मान से, संविधान के सम्मान से, संवैधानिक पदों के सम्मान से तुरंत जोड़ करके देखा जाता है और मान सम्मान और अपमान की बात तुरंत सबसे ज़्यादा होने लगी। पिछले कुछ वर्षों से अगर मुसलमान देश में किसी बात का विरोध करे, सरकार की नीतियों का विरोध करे तो उसे पाकिस्तानी, सिख अगर विरोध करे तो उसे खालिस्तानी, दलित अगर उसे आ, आ, उसका विरोध करे तो नक्, शहरी नक्सल, ये सब आ, शब्द पीछे बहुत प्रयोग में आने लगे हैं और सीधे सीधे तौर पर उसको आ, कर दिया जाता है, इसी तरह से पेंट कर दिया जाता है। आपको मालूम है कि जब आ, ये दावे के साथ News 24 कह सकता है और देश इसका गवाह रहा है और किसान समाज भी गवाह रहा है कि जब तीन आ, दिल्ली की सीमा पर तीनों जगह आ, किसान आंदोलन हो रहे थे तो किसानों की आवाज़ को सरकार तक पहुंचाने और सरकार की बात को किसानों तक पहुंचाने और उन दोनों पक्षों में तर्क वितर्क करने का काम किस चैनल ने और किस संस्थान ने किया है, ये पूरा देश जानता है। हमने किसानों को कभी खालिस्तानी नहीं कहा, हमने कभी वहाँ कनाडा से पैसा आ रहा है और विदेशी फंडिंग से वहाँ पर हो रही है आ, सारी चीज़ें, ये हमने कभी नहीं कहा, किसानों की मांग को सामने रखा। लेकिन मुझे हैरत इस बात की है, देश के लोग जो आपका कार्यक्रम देख रहे हैं, बहुत सारे लोग मेरी इस बात से सहमत होंगे कि उन दिनों सत्यपाल मलिक भी गवर्नर थे, ओपी धनखड़ भी गवर्नर थे, पूरा देश जान गया कि सत्यपाल मलिक जाट हैं और जाट किसानों की बात उन तक पहुंच रही है। लेकिन क्या उस समय किसी को पता चला कि ओपी धनखड़ जाट समाज से आते हैं, या उपराष्ट्रपति बनने तक कितने लोगों को पता था कि ओपी धनखड़ जाट समाज से आते हैं? पिछले दिनों अभी पूरे आज़ादी के बाद से इतिहास गवाह है कि जब भी किसी देश किसी प्रदेश में चुनावी आचार संहिता लागू हुई है तो संवैधानिक पदों पर बैठे लोग आप अमूमन उस राज्यों में जाने से परहेज करते हैं और खासकर गृह राज्य रहा हो तो बहुत ही करते हैं। आपको मालूम है कि पूरे राजस्थान के चुनाव में मैं वहां था, आप रिकॉर्ड दिखाकर निकाल कर देख लीजिए, ओपी धनखड़ ने जाट जाट बहुल जिलों में कितने दौरे किए उपराष्ट्रपति के हैसियत से। हालांकि संवैधानिक कोई बाध्यता नहीं है कि वो नहीं जा सकते, लेकिन संसदीय मर्यादाएं, परंपराएं, अपने पद का जो एक मान और गरिमा होती है कि चुनाव के दौरान आप परहेज करते हैं। लेकिन ओपी धनखड़ उपराष्ट्रपति गए थे, उस समय मुख्यमंत्री जो अशोक गहलोत थे बहुत सवाल उठा रहे थे उन पर बार बार, और उन्होंने तीखा प्रतिवार भी किया उपराष्ट्रपति ने। उन्होंने कहा कि मुझे अपने घर आने से कोई नहीं रोक सकता। सवाल ये बात है, सवाल ये बात है कि क्या लोकतंत्र में आ, आ, मूल बात ये है कि आ, संसद पर 13 दिसंबर को जो सुरक्षा में चूक हुई, आज 21 दिसंबर है, 8 दिन बीत चुके। सरकार का पक्ष ये है कि आ, संसद की सुरक्षा लोकसभा अध्यक्ष के हवाले है और उन्होंने कमेटी की आ, एक गठन कर दिया है, 15 दिन में रिपोर्ट आ जाएगी। संसद के भीतर आधे अधूरे जानकारी के साथ गृह मंत्री का बयान देना या सरकार का बयान देना ठीक नहीं होगा। ये बहुत बड़ा मसला है संसद में सुरक्षा की चूक। आज कुछ दुर्घटना नहीं घटी, लेकिन कोई भी दुर्घटना घट सकती थी। नई संसद बनी है, उसकी फुल प्रूफ सुरक्षा की व्यवस्था क्या होनी चाहिए, उसके लिए एक बहुत ही गंभीरता से एक कमेटी का गठन किया जा रहा है। आप पंद्रह दिन बचे थे, अगर आप वैसे देखें तो अट्ठाईस उनतीस तक सरकार इसका जवाब दे देती, लेकिन विपक्ष ने आठ दिन हो हल्ले में और शरा, शोर शराबे में, और निश्चित तौर पर देश की जनता जो संसद की कार्रवाई को इस तरीके से देख रही है, विपक्षी सांसदों का भी आचरण देख रही है और जिस तरीके से सांसदों का निलंबन हो रहा है यह भी देख रही है। इसमें कोई एक पक्ष की बात नहीं है। अगर सरकार, देश भी और जनता भी देख रही है इस बात को कि जनता के किस मुद्दे पर इतने सांसदों ने हो हल्ला किया और इतने सांसदों का निलंबन आज तक जब से संसद बनी है तब से कितनी बार हुआ है। जो जनता का मुद्दा हो, नौजवानों की बेरोजगारी का हो, नौजवानों की नौकरियों का हो, सारे राज्यों में पर्चे लीक हुए तब इन सांसदों ने इसी तरह हो हल्ला मचा करके या निलंबन इनका क्यों नहीं हुआ। इस संसद में सुरक्षा को लेके, तीन राज्यों के चुनावी नतीजे को लेके, इस पूरे संसद के सत्र को विपक्ष अगर आप कहे या सत्ता पक्ष 2024 के चुनाव के रणभूमि मान करके चल रहा है। तो पहली बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि हमारे संसदीय इतिहास में, कल भी मैंने आपको बहुत सारे उदाहरण सुनाए थे, संसदीय इतिहास में प्रधानमंत्री को आ, आपको मालूम है आ, कि आ, प्रधानमंत्री से राम मनोहर लोहिया की संसद में हमेशा बात होती रहती थी। एक बार आ, प्रधानमंत्री को उन्होंने ये बोला कि आपके दादा मुगल दरबार में चपरासी थे और आप चपरासी के खानदान के हैं। प्रधानमंत्री नेहरू मंद मंद मुस्कुराते रहे और खड़े होकर के उन्होंने कहा कि चलिए, आप तो मुझे कुलीन वर्ग का मानते थे, मैं तो शुरू से कह रहा हूं मैं सामान्य परिवार का हूं। आपको मालूम है फिरोज गांधी जवाहरलाल नेहरू के दामाद थे, उन्होंने एलआईसी घोटाले में वित्त मंत्री को घेरना शुरू किया था। वित्त मंत्री से उनके छत्तीस का आंकड़ा था। फिरोज गांधी जवाहरलाल नेहरू के दामाद थे और उसके बाद वित्त मंत्री पर उन्होंने ऐसा घोटाले का आरोप लगाया था जबरदस्त कि पूरे सरकार के होश उड़ गए थे। वित्त मंत्री को इस्तीफा देना पड़ा था। वित्त मंत्री ने फिरोज गांधी को संसद में लैपडॉग कहा था, पालतू कुत्ता कहा था और फिर उन्होंने उसका जो जवाब दिया वो भी सबको मालूम है। तो इस संसद में न जाने प्रधानमंत्री रहते हुए इंदिरा गांधी को चमेली कहा गया था, संसद के भीतर कहा गया था, लेकिन उन्होंने उसको अपमान न लेकर के उसको उसी तरह से जवाब दिया था। आपको एक किस्सा और भी बता दूं, भारत की आज़ादी के बाद एक महिला संसद के भीतर गई, उसने राम मनोहर लोहिया और दूसरे विपक्षियों को कहा तुम्हें तो आज़ादी मिल गई, तुम लोग तो मंत्री बन गए, सांसद बन गए, मजे ले रहे हो, गाड़ी बंगला मिल रहा है, हमें क्या मिला? उन्होंने कहा वो प्रधानमंत्री नेहरू आ रहे हैं, उनसे जाकर के पूछो, उनसे जाके पकड़ो। उसने प्रधानमंत्री नेहरू आ रहे थे तब सुरक्षा का ऐसा बंदोबस्त नहीं था। उसने प्रधानमंत्री की अचकन को गले से पकड़ लिया नेहरू से और बोला तुम तो प्रधानमंत्री बने, इस देश की गरीब जनता को क्या मिला? नेहरू ने मुस्कुराते हुए कहा तुम्हें यही मिला कि अब तुम प्रधानमंत्री की गर्दन को पकड़ सकती हो, ये कम नहीं है, यही तुमको मिला, धीरे धीरे सब मिलेगा। तो ये संसदीय इतिहास में, और अगर आप पीछे जाएं तो न जाने इतनी कितनी घटनाएं हुई हैं। मैं नहीं मानता देश के उपराष्ट्रपति का, राष्ट्रपति का एक सांसद खड़े होकर के, अगर 50 सांसद है वो मिमिक्री कर रहा है और एक आदमी वीडियो बना रहा है, बाकी आदमी वीडियो ये बना रहे हैं कि ये एक्टिंग कर रहे हैं, ये वीडियो बना रहे हैं, और उसको इतना दे दिया जाए कि इस देश के उपराष्ट्रपति पद की गरिमा पर कोई सवाल खड़ा हो जाए। ये अलग अलग है, लोग बोलते रहते हैं किसी राष्ट्र राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति प्रधानमंत्री आदमी कोई हो, वो देश की, देश का सम्मान है, वो देश के उपराष्ट्रपति है, राष्ट्रपति है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये लोकतंत्र है और यहाँ पर हमेशा से सवाल राष्ट्रपति पर भी उठाए गए हैं, उपराष्ट्रपति के फैसलों पर भी उठाए गए हैं, प्रधानमंत्री के फैसलों पर भी उठाए गए हैं, और पक्ष विपक्ष इन सवालों पर राजनीति करता रहा है। सवाल तो उठे, देश में संसद जो है, राष्ट्रपति पहला नाम आता है संविधान की किताब में और लोकसभा राज्यसभा बाद में आते हैं। संसद तीन से बन के बनती है। नई संसद बन गई, उसके उद्घाटन समारोह में राष्ट्रपति नहीं आए। विपक्ष का सवाल जला आप अपनी जगह सही था और विपक्ष वहां नहीं पहुंचा, लेकिन चूंकि सरकार प्रधानमंत्री ने, मोदी के नेतृत्व में बनी है, फैसला उनका है, जनमत उनके साथ है, वो जिसको चाहे राज्यपाल राष्ट्रपति बनाए, ऐसी ताकत जनता ने उनको दी है, तो ये हक उनको है कि वो फैसला करें कि कौन आए कौन जाए। ये देखिए कुल मिलाकर के हमेशा से सत्ता पक्ष और विपक्ष में शय और मात का खेल खेला जाता है, नैरेटिव सेट किया जाता है, कौन किस में बीस पड़ जाए, कौन आ, संसद में सुरक्षा का मामला बड़ा बने कि सांसदों के निलंबन का मामला बना बड़ा बने या मिमिक्री बड़ा मामला बन जाए, ये जनता के सामने अपने अपने पक्ष राजनीतिक दल पेश करते हैं। जनता तय करे कि उसके लिए बड़ा मामला कौन सा है।
बिल्कुल, जनता ही ये डिसाइड करेगी और उसके लिए भी जनता के पास वो वक्त भी बहुत जल्द ही आने वाला है। तीन महीने बाद जब देश में चुनाव होंगे और उस वक्त जनता उसी का जवाब अपने वोट के अधिकार से देगी। चलिए इस चर्चा को आगे बढ़ा।